हमारे पास एक T3L Android CarPlayer है जो कि Apple CarPlay को सपोर्ट करता है इस PS mixer में यह प्रऻप्लम है जैसे हम कर दिए लर्गा रहे हैं जैसे हैं जिए संज्डान चैक्क तो देखते हैं इसको कैसे कृहत करते हैं। तो हम अभी सबसे पहले बार चेक करेंगे के यह गए कि या चेक करते हैं कि जो प्रोबलम हो की शर प्रोबल्म तो हम एक पर अभी रिवर्स उज़ करके आपको दिखा दे रहा हूं कि मैं जैसे इसमें रिवर्स लगा रहा हूं तो यह देखिए मारा डिस्प्ले बिल्कुल ब्लैंक हो गया है और इस पे नो सिग्नल आ रहा है ठीक है है नो सिग्नल तो देखते हैं सुक कैसे सॉल्व करते हैं तो इसके लिए कbor अब से पहले में जाएंगे यह दिशुल्यक काी इफिल्फ रूम के बाद हमें काज़ा कि लिए डənा इस ट्रेंग अव treकिक करनी हैं ठूपुजीड़ो ओनजीडो किसी की से प्लेयर में यह 1617 और 2014 पे भी ईपन होगा ठीक है यह यहमारा प्लेयर भी अश्टीच पर क्लिक करेंगे click on back car setting then HD reversing system, HD reversing system पर देखिए हमारा ये NTSC पर select है, अब हम इसको 725 पर HD 725 पर set करेंगे, अगर आपका camera नॉर्मल है तो आप NTSC पर set करें, अगर HD है तो उसकी resolution का अनुजार आप उस पर set करेंगे, उसके बाद हमें save कर लेनी है, player save पर click करेंगे, जिसी से प्लिक करेंगे प्लेयर हमारा रिसटार्ट होगा ठीके थोड़ेपर प्लेयर ही स्टार्ट होगा हम एक बार लिशंच करके एक बड़ चेक कर लेते हैं ठीक है can力 हो अगर आपके पास नौर्मल õ सबस्क्राइब मृक्त करें ऑगर जो एकता है तो हम सेट कर सकते हैं ॡिके आपका जो भी ऑड़ी रिह और एज कर लेंॡ टिक अमारा HD 720 camera था तो हमने HD 720 पर सेट किया आपका जो भी हो उस पर सेट कर ले ठीक है तो इस तरीका वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक यू